देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे VEDANTA पे। सो, VEDANTA लगातार अभी कह सकते हैं हाल फिलहाल के दिनों में सुर्खियों में बना हुआ है एंड अब कंपनी के द्वारा एक मेजर अनाउंसमेंट कर दिया गया है डिविडेंड को लेकर। बात करेंगे इस वीडियो में उसी पे। पिछले एक महीने में दोस्तों VEDANTA करीबन पॉइंट एट टू परसेंट बढ़ा है और लास्ट अगर पाँच दिनों में देखेंगे तो साठ चार से पाँच परसेंट की तेज़ी हम VEDANTA के अंदर नोटिस कर रहे हैं एंड डेफिनेटली स्टॉक में आप साफ साफ देख सकते हैं कि जो तेज़ी बनना चालू हुई दो सौ सत्तर के लेवल पे आज दो सौ अस्सी के ऊपर स्टॉक निकल चुका है और कह सकते हैं कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन यहाँ पर बढ़िया तरीके से हो रहा है एंड स्टॉक ऊपर पूरी तरीके से जाता हुआ नजर आ रहा है। Two eighty one, two eighty two पे अभी करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अब मेजरली यहाँ पर खबर जो निकल के आई है वो है दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 24 का फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड दोस्तों कंपनी देने वाली है। तो पहला अपना डिविडेंड जो है वो इस साल का यानी नए फाइनेंशियल ईयर का कंपनी के द्वारा घोषित किया जाएगा और ये अपने आप में काफ़ी बड़ी खबर है। अब ये समझना पड़ेगा दोस्तों, सबसे पहले तो जो कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है उसके बारे में बात करते हैं, फिर आगे कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको समझनी पड़ेगी एंड फिर हम कंपनी को टेक्निकली भी समझेंगे कि हाँ कौन से लेवल से ब्रेकआउट आ सकता है। तो ये देखिए कंपनी की बोर्ड मीट हुई थी और ये अनाउंसमेंट 17 मई को कंपनी के द्वारा किया गया था कि वो डिविडेंड का अनाउंसमेंट करेंगे। कब डिविडेंड का अनाउंसमेंट करेंगे, ये जो डेट रखी गई है वो रखी गई है दोस्तों थर्टीएथ ऑफ मई 2023। 30 मई 2023 को दोस्तों कंपनी ने ये कहा है कि वो डिविडेंड का अनाउंस करेंगे और record date for the purpose for determining the entitlement of the equity share holders for the said dividend if declared is being fixed as Tuesday thirtieth May 2023। तो 30 मई 2023 दोस्तों डेट भी रख दी गई है जो होने वाली है इसकी बेसिकली रिकॉर्ड डेट। दूसरी बात जो कंपनी ने मेजर बताई थी वो यही थी कि is propose to schedule on Monday twenty second May 2023 to consider and approve the first interim dividend of the equity shares if any for financial year 23-2024। तो याद रखिएगा डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट कौन सी है, रिकॉर्ड डेट है 30 मई की और अनाउंसमेंट कब होने वाली है, अनाउंसमेंट होने वाली है ट्वेंटी सेकेंड मई को, यानी अपकमिंग मंडे को दोस्तों कंपनी के द्वारा डिविडेंड को अनाउंस किया जाएगा। और ये बात ध्यान रखिएगा 30 मई को डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट भी हो जाएगी। तो मंडे दोस्तों वो दिन होने वाला है जब कंपनी के द्वारा फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड की घोषणा की जाएगी। एंड यहाँ पर आप कह सकते हैं कंपनी ने पिछले क्वार्टर में, माफ़ कीजिएगा, पिछले फाइनेंशियल ईयर में पूरे 5 डिविडेंड दिए थे, 5 इंटरिम डिविडेंड्स कंपनी के द्वारा बांटे गए थे। एंड अब दोस्तों कंपनी अपना फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड देने वाली है। अब अगर हाल फिलहाल में आप सिचुएशन नोटिस करेंगे तो एक बात सबसे बड़ी यही है कि देखिए VEDANTA हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों में दिखी है और इसीलिए दोस्तों लगातार आपको देखने को मिलेगा कि जो कंपनी के बॉन्ड की मैच्योरिंग डेट है उसके लिए कंपनी लगातार पैसों का इंतजाम करती हुई नजर आ रही है। काफ़ी खबरें आई थी जिसमें बैंक्स के द्वारा कंपनी पैसा जुटाने की बात कर रही थी। कंपनी दोस्तों लगातार जो डिविडेंड देती है इससे VEDANTA रिसोर्सेज को पैसा जाता है, जिससे भी कंपनी डेफिनेटली अपना जो बॉन्ड है और जो पैसा है वो उसके पास आता है। इसीलिए दोस्तों कंपनी लगातार क्या कर रही है, लगातार कंपनी डिविडेंड्स का अनाउंसमेंट कर रही है। इसलिए तो अगर आप देखेंगे लगातार हर क्वार्टर में कंपनी कोई ना कोई डिविडेंड देती है। नए फाइनेंशियल ईयर आ चुका है और फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड की भी घोषणा कंपनी द्वारा कर दी गई। अगर नंबर्स की मैं बात करता हूँ जो हाल में कंपनी के नंबर्स निकल के आए थे जो हाल ही के नंबर्स थे उसमें कंपनी की जो सेल्स थी वो करीबन 37,930 करोड़ पर आई थी एंड जो कंपनी का ओवरऑल सेल्स था सालाना तौर पे उसमें मेजरली हम कह सकते हैं एक डिक्लाइन देखने को मिला। कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था या फिर कह सकते हैं जो नेट प्रॉफिट था वो करीबन 3132 करोड़ पे रहा और वही दोस्तों सालाना तौर पे काफ़ी ज़्यादा गिरा, 7260 करोड़ का था सालाना तौर पे पिछले साल और इस बार कितना आया मात्र तीन तीन हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़। तो नंबर्स दोस्तों कंपनी के इस बार ज़रूर क्वार्टर ऑन क्वार्टर तौर पे सुधरे थे, लेकिन साल भर साल पे काफ़ी नंबर्स को ख़राब कह सकते हैं। लेकिन अनडाउटेडली क्योंकि कंपनी को अभी जो अपनी पूरी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, इसके लिए इनके पास एकमात्र जो ऑप्शन आता भी है वो यही है कि किस तरह से जो कंपनी का प्रॉफिट आ रहा है, जो कंपनी के पास नेट कैश आ रहा है, उसको यूटिलाइज करें। और उसको यूटिलाइज किस तरह से कर सक, कर सकते हैं, डिविडेंड के फॉर्म में। शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देंगे एंड डेफिनेटली उस डिविडेंड का कंपनी भी यूज़ करती है। इसलिए अगर आप देखेंगे कंपनी का मेजरली जाता किसके पास है पैसा, जो कंपनी के प्रमोटर है। और कंपनी के प्रमोटर कौन कौन आपको देखने को मिल जाता है, Twin Star Holdings, Vedanta Holding Mauritius, Finsider International Company, Vedanta Holding Mauritius Limited, ये सब दोस्तों कंपनी की बेसिकली आपको सब्सिडरीज या फिर होल्डिंग देखने को मिलती है, राइट। तो वो उनके पास पैसा जाता है जिससे कंपनी जो है उस पैसे का यूटिलाइजेशन करती है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर कंपनी लगातार इन्वेस्टर्स को भी पैसे दे रही है जो इनके शेयर होल्डर्स है, बिकॉज पब्लिक ने करीबन 13.63 परसेंट की हिस्सेदारी रख रखी है, यानी पब्लिक के पास ज़्यादा पैसे शेयर्स नहीं है VEDANTA के, 13% के आसपास के हैं, लेकिन बाकी का जो पैसा है वो VEDANTA के प्रमोटर्स के पास जाता है और प्रमोटर्स उसका यूज़ करते हैं अपने सारे जो भी पेमेंट है उसको करने के लिए, जो बॉन्ड का पेमेंट है उन सब के लिए कंपनी के पास कैश को कंपनी को जनरेट करना है, उस तरह से कैश कंपनी अपने पास लेकर आ रही है। लेकिन अनडाउटेडली एक बात यहाँ पे बतानी पड़ेगी, जो कंपनी का कॉन्फिडेंस है अभी भी उसमें कोई कमी नहीं है। जो कंपनी के प्रमोटर है अनिल अग्रवाल साहब, उनके द्वारा हर बार ये कहा गया कि उनको कोई मेजर दिक्कत नहीं आने वाली और इसीलिए दोस्तों हाल फिलहाल में जो कंपनी ने बैंक से बात भी करके रखी है, ये भी कॉन्फिडेंस दिखाता है कि हाँ कंपनी इस सिचुएशन से आगे आ जाएगी। लेकिन एक बात दोस्तों जो इंपॉर्टेंट नोटिस करने वाली हुई है वो यही है कि अगर हिंदुस्तान जिंक में कंपनी के इतनी बड़ी हिस्सेदारी है, लेकिन उसके बावजूद भी कंपनी उस हिस्सेदारी का उस तरीके का यूज़ नहीं कर पा रही है, क्योंकि आपको पता है गवर्नमेंट का भी उसमें होल्डिंग है एंड क्योंकि गवर्नमेंट का होल्डिंग है तो कंपनी अपने एसेट्स को बेच नहीं पाई हिंदुस्तान जिंक को, और इसीलिए दोस्तों मेजरली कंपनी की प्रॉब्लम जो है वो बनी रही। वरना अगर कंपनी एक बार वो डील क्रैक कर देती तो कंपनी को मेजरली कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन क्योंकि वो हिंदुस्तान जिंक को VEDANTA के इंटरनेशनल एसेट्स बेचने की अनुमति नहीं मिली, इसीलिए ये मेजर जो प्रॉब्लम है वो निकल कर आई। इसलिए कंपनी को दोस्तों दूसरे दूसरे बैंक्स के पास जाना पड़ा बॉन्ड्स के लिए, ये सब प्रॉब्लम थी। लेकिन अब अगर मैं बात करता हूँ टेक्निकली, हमने स्टॉक में देखा क्या है, हमने स्टॉक में देखा है कि लगातार एक चैनल में ट्रेड हुआ है। चैनल में ट्रेड का मतलब क्या है कि लगातार दोस्तों स्टॉक में आपको इस प्रकार का पहले एक अपमूव देखने को मिलता है, फिर गिरावट देखने को मिलती है बड़ी सारी, फिर वापस स्टॉक ऊपर जाता है और फिर वापस दोस्तों नीचे आता है। लगातार यही देखने को मिला है और अभी भी दोस्तों वापस स्टॉक ऊपर गया, थोड़ा बहुत नीचे आया, अब फिर ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। एक बात दोस्तों साफ साफ यही है कि हाँ VEDANTA के लिए थोड़े बहुत रेजिस्टेंस देखने को मिलते हैं, लेकिन हाल फ़िलहाल के अंदर जो हमने लगातार एक बड़ा कंसोलिडेशन देखा है स्टॉक का, वो है दोस्तों ऑलमोस्ट तीन सौ रुपये से जाने के लिए। तीन सौ रुपये के ऊपर स्टॉक नहीं जा पा रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं, बिकॉज़ लगातार दोस्तों एक रेजिस्टेंस फेस होता है और फिर वापस स्टॉक नीचे आ जाता है। ये भी एक बड़, बड़ी बात है कि दोस्तों क्योंकि कंपनी ने लगातार डिविडेंड्स का अनाउंसमेंट किया है तो वो तीन सौ रुपये के ऊपर जाने वाला जैसे ही होता है उससे पहले कोई ना कोई खबर निकल के आ जाती है और फिर उस डिविडेंड का एडजस्टमेंट भी आपको देखने को मिलता है। कंपनी ने जिस तरह से डिविडेंड दिए ओवरऑल अगर आप समझ सकते हैं तो कंपनी ने ये ज़रूर किया है कि स्टॉक के अंदर जो प्राइस आपको मूव में देखने को नहीं मिला, मतलब तीन सौ रुपये के ऊपर नहीं गया, उसका एक बड़ा कारण डिविडेंड्स का भी है, क्योंकि डिविडेंड्स के दोस्तों एडजस्टमेंट इतने सारे थे, अगर उसको आप एडअप कर लेंगे तो डेफिनेटली प्राइस ऑलमोस्ट तीन सौ से तो ज़्यादा ही ऊपर होगी अभी। लेकिन ये बात ज़रूर है कि क्योंकि अब कंपनी कितने रुपए का डिविडेंड देगी ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बात होने वाली है। कंपनी को मुनाफा तो ठीक है अभी तीन हज़ार करोड़ के ऊपर का है, लेकिन कितने रुपए का कंपनी डिविडेंड देती है ये क्वेश्चन होने वाला है। लेकिन हाँ, हमेशा कंपनी अच्छा डिविडेंड देती है पहला, तो यहाँ पर मान के चल सकते हैं आप अच्छा डिविडेंड मिल सकता है। लेकिन ये बात भी इंपॉर्टेंट है कि पिछली बार कंपनी का मुनाफा, इस बार कंपनी का मुनाफा तीन हज़ार करोड़ से कुछ ऊपर का है, तो थोड़ा बहुत आपको पिछले साल से तो डेफिनेटली कम देखने को मिलेगा। बट देखते हैं कितने का आता है। ज़रूर ये है कि स्टॉक के लिए भी हाल फिलहाल में जो रेजिस्टेंस है, जो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस मैं मान के चल सकता हूँ वो कौन सा है, वो है दोस्तों करेंटली यहाँ का, यानी ये बनता है साढ़े तीन सौ रुपये के ऊपर का। लेकिन हाल फिलहाल में क्योंकि क्योंकि ये मंथली आपको चार्ट दिखा रहा हूँ मैं, अगर वीकली स्ट्रक्चर की मैं बात करता हूँ, वीकली स्ट्रक्चर में देखिए बात साफ है कि स्टॉक के अंदर रेजिस्टेंस कहाँ आता है। रेजिस्टेंस दोस्तों इन लेवल्स के ऊपर आता है। जैसे ही थोड़ा बहुत तेज़ी दिखाना चालू करता है फिर ये साढ़े तीन सौ रुपये के लेवल आ जाते हैं। और अभी तो देखिए लगातार कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, मतलब लगातार स्टॉक जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है इन, इन लेवल्स के आसपास। और ये कंसोलिडेशन देखते हैं कब की कब ब्रेकआउट में तब्दील होता है। ऊपर में रेजिस्टेंस कौन सा छोटा सा अगर जो भी आप देखेंगे वो ये है टू एटी फाइव प्लस का। टू एटी फाइव प्लस ऊपर टिक नहीं पाता है और गिरावट आ जाती है। तो देखते हैं टू एटी फाइव प्लस टिक पाता है कि नहीं टिक पाता है। मेजरली आप देखते हैं कि स्टॉक में क्योंकि खब, आपको खबरों के कारण भी काफ़ी मूव देखने को मिलेगा, एंड क्योंकि मंडे को कंपनी डिविडेंड अनाउंस करने वाली है तो ये भी एक मेजर फैक्टर होने वाला है। तो देखते हैं होता क्या है। बट ठीक है, स्टॉक टेक्निकली ब्रेकआउट के बिल्कुल पास लगता है, बट अगेन ब्रेकआउट के कारण थोड़े बहुत ब्रेकडाउन के संकेत भी मिल सकते हैं अगर शेयर दोस्तों 265 के नीचे ट्रेड करना चालू करता है, बिकॉज दो सौ पैंसठ के नीचे यहाँ पर गिरावट मान के चलिए चालू हो जाएगी और 285 के ऊपर अगर ये निकल जाता है तो एक तेज़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये दो लेवल्स का आपको महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना है। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.